अब customer का RFID card recharge करनी के लिए plant owner को side पे जाने की जरूरत नहीं है आप customer का RFID card UPI payment से भी recharge कर सकते हो इसके लिए customer को पहले A button प्रेस करना पड़ेगा उसके बाद machine के साथ जो QR आया है उस QR पे जतना payment करना है अपना payment करना है मैंने अब 100 रुपीज पेमेंट किया जैसी ही payment success हुआ वो payment हिट हुआ machine को और machine पे 100 रुपीज रिसीव हुए और जिसने किये उसका नाम भी यहाँ पे आया अब आपको RFID card place here card जहां लिखा है यहाँ पे insert करना है जैसी है आपने card place किया machine का balance RFID card में transfer हुआ और आपका RFID card रिचार्ज हो गया है machine में से 100 रुपीज बैलेंस यह देखिए यह 100 रुपीज बैलेंस machine से card में transfer